तो आइए आज हम सीखेंगे logical functions basic to intermediate level. सबसे पहले कुछ बेसिक थ्योरी हो जाए। अगर आपने कभी less than equal to sign का इस्तेमाल करना है तो आपने ऐसे करना है। बहुत बार लोग गलती से इक्वल टू पहले लिख देते हैं और फिर लेस देन का साइन डालते हैं। नहीं, इसे याद रखने के लिए याद रखिए लेस देन इक्वल टू, यानी कि लेस देन पहले फिर equal to. Similarly greater than equal to, और अगर नॉट इक्वल टू लिखना है तो ये दो साइन एक के बाद एक इस तरह आप यूज कर सकते हैं। अब मान लीजिए इफ लिखने से पहले आपके मन में सवाल आएगा कि Logical Value क्या है। सो बताना चाहूंगा कि Excel के अनुसार Logical Value का मतलब है ट्रू या फॉल्स। अब अगर आप कोई सवाल पूछते हो, लेट्स से इस सेल से आप पूछ रहे हो क्या आप मोर देन 10 हो, तो आंसर में आपको ट्रू मिलेगा और जब आप कॉपी पेस्ट करोगे तो शायद इस पूरे केसेस में ट्रू मिलेंगे। लेकिन अगर मैंने यहां लिख दिया होता इज सी नाइन, यानी कि ये पहला cell is more than 40, enter, तो शायद एक को छोड़ के सारे केसेस में आपको फॉल्स मिलेंगे। सो याद रहे Logical Value मतलब ट्रू या फॉल्स। नाउ ट्रू फॉल्स के केस में एक अहम हिस्सा है जो मुझे आपको बताना है। Excel के नजरों में ट्रू का मतलब होता है 1 और फॉल्स का मतलब होता है 0। अब अगर मैंने कोई नंबर को लेट्स से 5000 को मल्टीप्लाई कर दिया ट्रू से, आप कहेंगे ऋषभ ये तो एरर बन सकता है। नहीं, ये आपको आंसर दिलाएगा 5000, क्योंकि Excel के नजरों में ट्रू क्या है? यस, 1 है। उसी तरह ये फॉर्मूला अगर मैं लिखता हूं 5000 मल्टीप्लाइड विथ फॉल्स तो मुझे आंसर में 0 मिलेगा। नाउ ये बेसिक्स जरूरी है आगे बढ़ने के लिए। अब हम आगे बढ़ते हैं IF Formula को समझने के लिए। तो मैंने एक छोटा सा डेटा लिया है, पहले देखते हैं डेटा क्या है और सवाल क्या-क्या आते हैं। पहला, कुछ लोगों के नाम है, उनके सैलरी, किस डिवीजन में काम करते हैं, उनकी एज क्या है। अब मान लीजिए मुझे पहला सवाल गौर से देखना है कि अगर एज मोर देन 50 है तो मुझे आंसर में सीनियर चाहिए और अगर नहीं तो ब्लैंक। तो अब ये सवाल का जवाब मैं फॉर्मूला के जरिए कैसे लिखूं, आइए देखते हैं। सबसे पहले लिखता हूं इफ, और लिखते ही जो पहला पैरामीटर आता है वो कहता है लॉजिकल टेस्ट, यानी कि ऐसा टेस्ट जिसका आंसर या तो ट्रू हो और या फॉल्स हो। लॉजिकल टेस्ट का मतलब है ट्रू या फॉल्स देने वाला टेस्ट। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, ये लॉजिकल टेस्ट है, यानी कि एक बार में आप एक ही सवाल पूछ सकते हो। तो मैं ये सवाल पूछता हूं उससे, क्या ये एज मोर देन 50 है? अगर आपने नंबर से कंपेयर करना है तो नंबर के लिए आपको डबल कोटेशन की जरूरत नहीं है, ये गलत बन जाएगा।
तो मैंने वापस लिखना है फॉर्मूला सही तरीके से, इफ द एज जो कि एक नंबर है इज ग्रेटर देन 50, उसे भी मैं नंबर से कंपेयर कर रहा हूं। अगर यह बात सच है तो मुझे अगला पैरामीटर पूछ रहा है कि वो क्या वैल्यू है जो आप देना चाहते हैं। तो मैं एक टेक्स्ट वैल्यू देना चाहता हूं जो डबल कोटेशन में लिखता हूं सीनियर और डबल कोटेशन को क्लोज कर देता हूं। नाउ कॉमा प्रेस करने के बाद जो तीसरा पैरामीटर है वो ये कह रहा है कि अगर आपने जो पहला सवाल पूछा था उसका आंसर अगर फॉल्स है या ना है तो आप क्या करना चाहेंगे। तो मुझे ब्लैंक वैल्यू चाहिए, आप इसे खाली नहीं छोड़ सकते। डबल कोटेशन दो बार बिना कोई टेक्स्ट डाले हुए, इसका मतलब होता है ब्लैंक। तो इसके अंदर तीन पैरामीटर है। पहला सवाल, अगर सवाल का आंसर हां है तो क्या करना चाहिए, और अगर सवाल का आंसर ना है तो क्या करना चाहिए। इसके बाद मैं प्रेस कर देता हूं एंटर। देखा आपने, ब्लैंक। लेकिन यही फॉर्मूला अगर मैं कॉपी पेस्ट नीचे की तरफ करता हूं तो मुझे एक सीनियर मैसेज दिखता है, और ये मैसेज आप फिल्टर के द्वारा अलग कर सकते हैं कि मुझे सीनियर के ही सारे नाम दिए जाएं। तो फिल्टर अप्लाई करने में इफ बहुत ही मददगार साबित होता है। तो ये था हमारा पहला सवाल। अब अगले सवाल की तरफ जाते हैं, जहां मुझे दो सवाल पूछने हैं एक साथ कि अगर सैलरी पचास हजार से कम है और एज फोर्टी से ज्यादा है, और का मतलब एंड, हिंदी में और, इंग्लिश और, दो अलग-अलग मतलब होते हैं। तो यहां पे सैलरी भी कम होनी चाहिए और एज भी ज्यादा होनी चाहिए। उस केस में मुझे एक इंडिकेटर दिया जाए। ओके, तो इंडिकेटर के लिए मुझे ऐसा कुछ फॉर्मूला लिखना है जिसके द्वारा दोनों सवाल एक साथ पूछे जा सके। ना अगर आप इफ लिखते हो और आपने सवाल पूछा कि क्या सैलरी लेस देन फिफ्टी थाउजेंड है, एकदम सही है यहां तक, लेकिन आप दूसरा सवाल यहां हाथों हाथ नहीं पूछ सकते मेरे दोस्त। ये लॉजिकल टेस्ट का मतलब है एक बार में एक ही सवाल। तो इसीलिए एक्सेल ने दिया है आपको एक फॉर्मूला AND FUNCTION. एंड के पास काबिलियत है काफी सारे सवाल एक साथ पूछने की, और अगर सारे सवालों का आंसर हां है या ट्रू है तो आपको वो मिलाकर ट्रू देगा। तो आइए देखते हैं कैसे लिखा जाता है। सबसे पहले मैं इस सैलरी को चूज करता हूं और कहता हूं कि क्या आप पचास हजार से कम हो, कॉमा। फिर मैं दूसरा सवाल पूछने जा रहा हूं। ध्यान से देखिएगा, पैरामीटर बदल के बन चुका है लॉजिकल टू, यानी कि दूसरा सवाल, दूसरा लॉजिकल सवाल जिसका आंसर हां या ना में हो। दूसरा सवाल ऐसा कुछ है कि क्या एज मोर देन फोर्टी है। मुझे और कोई सवाल नहीं पूछना, इसलिए मैंने एंटर प्रेस करना है, एंटर। तो मुझे आंसर मिलता है फॉल्स या ट्रू, और देखना चाहूंगा ट्रू कब मिलता है।
ट्रू तब मिलता है जब मेरी सैलरी पचास हजार से कम हो और एज चालीस से ज्यादा हो। अब अल्टीमेटली मुझे आंसर में यस या नो चाहिए, ट्रू या फॉल्स नहीं। तो मैं क्या करता हूं, ये AND Formula, ये पूरा का पूरा एक आंसर, लॉजिकल आंसर बन के आ रहा है, ट्रू या फॉल्स, करेक्ट। अब ध्यान से देखिएगा, जब आप इफ लिखते हैं तो सबसे पहली चीज पूछी जाती है वो है लॉजिकल टेस्ट, यानी कि ऐसा सवाल जिसका आंसर हां या ना, तकनीकी भाषा में ट्रू या फॉल्स। तो अब एंड का फॉर्मूला इस लॉजिकल टेस्ट के जगह पर बैठ जाएगा। तो आइए देखते हैं कैसे। एंड के जस्ट पहले और इक्वल टू के बाद इफ का फॉर्मूला डालता हूं। इफ का पहला पैरामीटर है ये पूरा का पूरा AND Formula, करेक्ट। अब अगर एंड ने कह दिया ट्रू तो मुझे चाहिए यस का एक छोटा सा मैसेज। अगर एंड के फॉर्मूला ने कह दिया मुझे फॉल्स, उस केस में मुझे एक फॉर्मूला का आंसर चाहिए नो। तो देखिए कितनी सुंदरता से मैंने AND फंक्शन को इफ के साथ जोड़ दिया, ताकि अगर आपको कल पांच या छह सवाल पूछने पड़े एक साथ तो आपको बार-बार अलग-अलग इफ लगाने की जरूरत ना पड़े। एक AND फंक्शन ही ऐसा है जहां दोनों कंडीशन या तीनों कंडीशन या चारों कंडीशन अगर मीट होते हैं तभी आपको ट्रू मिलेगा। तो अभी मैं इसे कॉपी पेस्ट डाउन करता हूं और देखता हूं कि मुझे एक केस में यस मिल रहा है। ऑफ कोर्स पहली लाइन जिसको मैंने येलो करी उसमें भी यस है। अब ये तो हो गया दूसरा सवाल। मैं जानता हूं दोस्तों ये थोड़ा सा लंबा वीडियो है, लेकिन यहां ये तीनों चीज एक साथ समझाना बहुत जरूरी है, इफ, एंड और। तो अगला सवाल ये है कि मुझे चाहिए एक छोटा सा इंडिकेटर कि अगर आप डिपार्टमेंट आरएडी या आरडीडी में काम करते हैं तो मुझे एक छोटा सा ट्रू आंसर चाहिए, करेक्ट। तो इसमें सवाल यह बनता है कि एक ही कॉलम में सारे डिविजन्स दिए गए हैं, या तो आप सीडीएफडी में होंगे, या आप ईडी में होंगे, या आप आरएडी में होंगे, या आरडीडी में होंगे, एंड सो ऑन। तो यहां पर एक बार में एक एम्प्लॉय एक डिवीजन में ही काम कर सकता है, इसलिए मैंने पूछना है और या तो आप आरएडी को बिलोंग करते हैं, ध्यान से एक इक्वल टू का साइन जरूरी है, नेक्स्ट, और या फिर उसी सेल को दोबारा चूज करने के बाद मैं पूछता हूं क्या आप आरडीडी में हैं। इन दोनों में से कोई भी एक सवाल का अगर आंसर हां में तब्दील हो गया तो आपको मिलेगा ट्रू। और आइए देखते हैं इसका आंसर कहां कैसे दिखता है। देख रहे हैं, ट्रू, ट्रू, जिस तरह एंड सारे सवालों का आंसर अगर हाँ है तभी ट्रू देता है, वैसे ही और अगर उनमें से एक भी सवाल आंसर यस या ट्रू आता है तो आपको आंसर ट्रू में मिलता है। और वही मतलब है और वर्सेस एंड का। ठीक पिछले बार की तरह आप इफ यहां जोड़ सकते हैं और अगर और के फॉर्मूला ने ट्रू दिया तो क्या कहना चाहेंगे और अगर फॉल्स दिया तो क्या कहना चाहेंगे। ना ये तो हो गया थर्ड केस स्टडी। अब इस वीडियो को क्लोज करने से पहले एक लास्ट केस स्टडी बताना चाहूंगा कि अगर salary less than equal to twenty thousand है तो आप उसे लो कह दीजिए, लो यानी कि कम सैलरी। अगर ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा है तो चेक कीजिए कि आपकी सैलरी क्या साठ हजार या उससे कम है, अगर ऐसा है तो मीडियम, और अगर साठ हजार से भी ज्यादा है तो आप हाई बताइएगा। तो यहां पे एक्चुअली तीन पॉसिबल आंसर है और मुझे दो सवाल पूछने हैं, एक के बाद एक, करेक्ट? तो पहला सवाल अगर हां बोलता है तो मैं लो कह दूंगा, अगर ना बोलता है तो अगला सवाल पूछना मुझे जायज होगा। तो पहला सवाल कुछ ऐसा, क्या ये salary less than equal to twenty thousand है? अगर ऐसा है तो डबल कोटेशन के अंदर एक टेक्स्ट मैसेज दे दीजिए लो। लेकिन अगर ये बीस हजार या उससे कम नहीं है तो मुझे और एक सवाल पूछना पड़ेगा, और सवाल पूछने की ताकत सिर्फ लॉजिकल टेस्ट के पास है, और लॉजिकल टेस्ट लाने के लिए मुझे और एक इफ लिखना पड़ेगा। तो दोस्तों पहले इफ के अंदर और एक इफ आ जाए उसको हम कहते हैं नेस्टेड इफ फंक्शन, यानी कि एक के अंदर एक के अंदर एक, राइट? तो जब मैं ब्रैकेट क्लोज करता हूं तो ध्यान से देखिएगा, पहला सवाल अगर आंसर हां है तो लो, अगर ना है तो और एक एक्शन लीजिए इफ के द्वारा। तो इफ के अंदर वापस जाता हूं और पूछता हूं कि क्या ये salary less than equal to sixty thousand है? अगर है तो मैं कह दूंगा मीडियम। अगर वो भी सवाल आंसर ना में है तो एक ही ऑप्शन है, वो है हाई, राइट? तो इसे हम कहते हैं नेस्टेड इफ फंक्शन। एक बार पॉज करता हूं स्क्रीन को ताकि आप देख सके। यह है पहला सवाल, अगर आंसर हां में है तो क्या देना चाहिए, अगर ना है तो मुझे और एक सवाल पूछना है और उसकी ताकत और एक इफ के द्वारा आती है। तो इस इफ फंक्शन के अंदर भी सेम पैरामीटर है कि अगर सवाल का आंसर लेस देन सिक्सटी थाउजेंड है, लेस देन या इक्वल टू, तो मीडियम, और नहीं तो एक ही चीज बचती है वो है हाई। बिकॉज जब तक आप हाई में पहुंचेंगे इसका मतलब यह है कि आपका पहला सवाल भी ना रहा है और दूसरा सवाल भी ना रहा है, तभी आप हाई के आंसर तक पहुंच पाओगे। तो इसे हम कहते हैं नेस्टेड इफ, और ये मुझे अलग-अलग लेवल को डिस्ट्रीब्यूट करने में मदद कर रहा है। तो दोस्तों मुझे मालूम है ये थोड़ा सा लंबा वीडियो था, लेकिन अगर आप दोबारा इसे देखें और खुद प्रैक्टिस करें तो आपके basic to intermediate level of if and और एक ही वीडियो में सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे।